हाँ वही आ गए एक और मोटिवेशनल वीडियो पे, और वो भी बिना इस टाइप के म्यूजिक के। तो भैया आपने तो मोटिवेशनल वीडियो का जो यूट्यूब पे रूल होता है कि खतरनाक सा मोटिवेशनल म्यूजिक चला दो और वही बात जो सबको पता है वही थोड़ी बहुत घुमा घुमा के बता दो, ये रूल तो आपने तोड़ ही दिया। नहीं नहीं, मैंने रूल नहीं तोड़ा, ये एक्चुअली एक मोटिवेशनल वीडियो है ही नहीं, झूठ बोला मैंने तुम सबसे। ये एक रियल टॉक और ट्रूथ, सत्य बताने वाला वीडियो है। हाँ तो भैया आप कौन सा कुछ नया बता दोगे इस टॉपिक के ऊपर? हमने हजारों वीडियोस देख रखे हैं फिर भी हमारा मन नहीं लग रहा है, क्या करें? बिल्कुल सही बात है ना, मैं तो ऐसा बोलूंगा ही नहीं कि वीडियो देखने का तुम्हारा पढ़ाई में मन लगने लग जाएगा, पर इस वीडियो को देखने के बाद ये जरूर बोलूंगा कि तुम्हारा पढ़ाई, मेहनत करना, मन नहीं लगना, इन सब चीज़ों को देखने का जो नजरिया है ना, वो पक्के से चेंज हो जाएगा। तो मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो ये बोलता हूं कि ये वीडियो देख के तुम्हारी लाइफ चेंज हो जाएगी, पर ये जरूर बोलूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हारा नजरिया जरूर बदल जाएगा। और इस बात की भी गारंटी देता हूं कि इतना सेंसिबल और इतना सत्य बोलने वाला वीडियो तुम्हें शायद ही यूट्यूब पे कहीं मिलेगा। अब कोई ये सच वाली बात बोले तो ठीक है, अदरवाइज बाकी सब लोग तो लगे पड़े हैं यूट्यूब पे सबका मन लगवाने में कि मैं तो सारे बच्चों का मन लगवा दूंगा पढ़ाई में, नहीं लगेगा किसी का भी मन। और तुम जो अभी इस वीडियो को देख रहे हो ना, इस वीडियो को देखने के बाद भी तुम्हारा मन नहीं लगेगा। पर अगर इस वीडियो को एंड तक फिर भी देखते हो तब एक्चुअल तुम समझोगे कि भैया नजरिया किसको बोलते हैं। और ये जो होता है ना कि मन नहीं लगेगा, नहीं लगेगा इस वीडियो को देखने के बाद, पक्का गारंटीड मन नहीं लगेगा। और अगर ऐसा लग रहा है कि इस वीडियो को देखने के बाद पढ़ने में मन लगने वाला है तो वीडियो बंद करके चले जा भाई प्लीज। और एक्चुअली वीडियो मेरे बाकी सारे वीडियो से काफी अलग है क्योंकि सब में मैं बहुत ही लाइट वेट वाइब रखता हूँ, बहुत ही हंसी मजाक करके और ऐसे करके। पर आज ना सच बोलना जरूरी है और मैं तुम्हारे सामने बिल्कुल सच सच सारी बातें करने वाला हूँ। Now the biggest problem you all are facing is, जो मैंने कमेंट्स में पढ़ी कि भैया padhne ka man nahi karta. हमारे पास बुक्स हैं, हमारे पास लेक्चर्स हैं, हमारे पास नोट्स हैं, हमारे पास मटेरियल है, हमारे पास सब कुछ है, हमारे पास में कोचिंग वाले टीचर भी है, हमारे पास में ऑनलाइन ऐप्स भी हैं, फिर भी पढ़ने का मन नहीं कर रहा। ऐसा नहीं है भैया कि मैं लेजी हूं, मुझे आलस आ रहा है, नहीं, सब कुछ सामने रखा है, मैं भी एनर्जेटिक फील कर रहा हूं, बस मुझे जाके बैठ के padhne ka man nahi karta. उस टेबल पे दिख रही है मुझे कि बुक्स पड़ी हुई है, वहां पर मेरा लैपटॉप है, वहां पर मेरे नोट्स पड़े हुए हैं, फिर भी मेरा वहां पर जाके बैठ के padhne ka man nahi karta. फेयर इनफ, सबके साथ ऐसे ही हो रहा होगा। Now one fine day you come to YouTube and find a video जहां पर तुम्हें लगता है कि padhne ka man nahi karta, इसके बाद मन लग जाएगा। वो वीडियो देखा, बड़ा मोटिवेटेड फील हुआ, बड़ा शानदार म्यूजिक था और बिल्कुल रोंगटे खड़े हो गए। और उसके बाद में पढ़ने बैठे, थोड़ी देर मन लगा, कुछ दिन मन लगा, उसके बाद में वापस उसी स्थिति पे आ गए। पर भाई एक चीज बता दूं, कोई कुछ भी बोल ले, एक सत्य मैं तुम्हें अपने मुंह से बता देता हूं, मैं भी स्टूडेंट रहा हूं, ऐसा तो है नहीं कि मैं स्टूडेंट नहीं रहा हूं, मैं स्कूल में नहीं पढ़ा हूं, मैं भी पढ़ा हूं, अच्छे खासे नंबर भी आए मेरे, स्कूल के टॉप के तीन चार पांच बंदों में भी रहा हूं मैं। पर एक चीज, एक सत्य मैं तुम्हें आज बता दूं कि पढ़ने में मन कभी नहीं लगेगा। Never it is going to happen that you will like studying. पता है बात पढ़ने की नहीं है, बात मेहनत करने की है। एक लाइन बताता हूं, इस लाइन को याद करके कहीं लिख के चिपका लेना कि इस पृथ्वी के ऊपर किसी भी इंसान का मन मेहनत करने में नहीं लगता है। वो जो बोलते हैं ना कि उस काम को करो जिस काम को करने में मजा आता है तो काम काम नहीं खेल की तरह लगेगा, वो जब तक खेल की तरह लगेगा ना तब तक तुम ग्रो नहीं कर पाओगे। आपका दौड़ने में पैशन है, आप अगर सिर्फ पैशन के लिए दौड़ रहे हो ना कि मुझे मजा आ रहा है दौड़ने में और उसके बाद मैं थक जाऊंगा तो रुक जाऊंगा, वैसा करने से मिल्खा सिंह नहीं बनते। मिल्खा सिंह का होगा मन दौड़ने में, पर मिल्खा सिंह को तुमको क्या लगता है कि मजा आ रहा होगा इस पूरी प्रोसेस में, मजा आ रहा होगा अपने आप को मेहनत करके अपने आप को इतना टॉर्चर करने में? नहीं भाई, मेहनत करने में किसी को मजा नहीं आता है। कितने लोग एक्टर बनने आ रहे होते हैं ना, सब लोग एक्टिंग करते हैं, पर एक सर्कस के अंदर दस एक्टर्स हैं, उन दस एक्टर्स में दस के दस एक्टर्स को मजा आता है एक्टिंग करने में, पर उनमें से सिर्फ एक ऐसा एक्टर है जिसको मजा तो आता है पर वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाकर इस मजे को मेहनत में कन्वर्ट करके घिस घिस के घिस घिस के अपनी पूरी जिंदगी काम करके कोई एक ऐसा बंदा होता है जो शाहरुख खान बनता है। अब हम यूट्यूब पे देखते हैं ना, हमको स्टैंड अप कॉमेडी कितनी बढ़िया लगती है कि स्टैंड अप कॉमेडियन बन गए, क्या बढ़िया लाइफ है इनकी, आते हैं स्टेज पे जोक सुनाते और चले जाते हैं। भाई हर कॉलेज में छत्तीस स्टैंड अप कॉमेडियन रोज होते हैं। ये जब मैं वीडियो बना रहा हूं ना, इस आज ही के दिन में कम से कम हजार लोगों ने स्टैंड अप कॉमेडी चालू कर दी होगी। पर वो कुछ ही लोग होते हैं ना जो जाकिर खान बनते हैं, तन्मय भट्ट बनते हैं, अभिषेक उपमन्यु बनते हैं, आकाश गुप्ता बनते हैं, बस्सी बनते हैं। क्यों बनते वो? क्योंकि वो जो उनको मजा आ रहा था ना करने में, उसको उन्होंने मजे से एक लेवल ऊपर ले जाके काम में मेहनत की है। और जो लोग उस मजे को मेहनत में कन्वर्ट नहीं करते ना, वो इतने बड़े बनते भी नहीं है। तो एक बात बता दूं कि ये जो मजा होता है ना, सिर्फ मजा आगे लेके नहीं जाता है, मजा आए ना आए, सिर्फ एक मेहनत चीज है जो आगे लेके जाती है। अब भैया इन सब लोगों को हमसे क्या लेना देना, आप भी क्या वही मोटिवेशनल वीडियो बता रहे हो कि जो जेफ बेजोस जैसे अमीर बन जाओ, Instagram पे रील देखते हैं कि भैया बिलियनर बन जाओ। ना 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 ना, वो बात मैं तुमसे करता भी नहीं और मैं कभी करूंगा भी नहीं तुमसे। पर मैं तुम्हें पता है ये चीज क्यों बता रहा हूं, ये चीज इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कभी भी मजा आना नहीं आना, ये करने में मन नहीं लग रहा, वो करने में मन नहीं लग रहा, इससे मैटर नहीं होता, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता लाइफ में। कोई तुम्हें कितना भी कुछ बोल लेना, इस बात से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हें करने में मन लग रहा है नहीं लग रहा है, क्या कर रहा है क्या नहीं हो रहा है, क्योंकि किसी भी इंसान का मेहनत करने में मन नहीं लगता। मैं मेरी बात करूं, मुझे वीडियोस बनाना बहुत पसंद है, पर मैं भी अगर वीडियो अपलोड करना ना यूट्यूब पे, तो वो वीडियो प्रीफर करूंगा जिसमें सबसे ज्यादा कम एडिटिंग में मेहनत लगे। क्यों? क्योंकि हर इंसान यही चाहता है कि कम मेहनत में सब कुछ हो जाए यार। चलो एक बार को मजे को साइड में रखते हैं, सिर्फ पढ़ाई की बात करते हैं कि भैया पढ़ने में मन नहीं लग रहा, क्यों लगाना है मन? What is the reason? मतलब मन लगाने की इच्छा क्यों है, क्यों लगाना मन? अरे मत लगने दो ना मन। पढ़ने में मन भाई कभी नहीं लगेगा। और ये बात मैं तुम्हें क्यों बता रहा हूं, ये बात इसलिए बता रहा हूं कि अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि कभी तुम्हारा पढ़ने में मन लग जाएगा तो वैसा कभी नहीं होगा। मैं पूरी स्कूल लाइफ जी है, अभी कॉलेज लाइफ भी जी ली है, मेरा आज तक पढ़ने में मन नहीं लगा। I swear to God मेरा आज तक पढ़ने में मन नहीं लगा। टिल डेट एक भी दिन ऐसा ना हुआ जब मेरा मन लगा हो पढ़ने में। कुछ एक दो दिन रहे होंगे जब मैंने भी ऐसा कोई वीडियो देखा होगा, पर मेरा भी मन नहीं लगा पढ़ने में। और एक और चीज बता दूं कि अगर कोई ऐसा बच्चा ना जिसको पढ़ने में बहुत ज्यादा मन लग रहा है, तो वो लाइफ में बहुत कम चांसेस है कि बहुत ज्यादा सक्सेसफुल होगा। पता है क्यों? क्योंकि आज वो बच्चा सिर्फ वही काम कर रहा है जो उसको करने में मन लग रहा है। पर जिंदगी ऐसा नहीं करती, जिंदगी तुम्हें नवरत्न थाली सजा के नहीं देगी कि ये लो बेटा नौ डिशेस जो तुम्हें सबसे ज्यादा पसंद थी। आज तो तुम्हें पढ़ने, पढ़ने का मन हो रहा था तो तुमने पढ़ लिया, कल को जिंदगी में हजार चीजें ऐसी होंगी जिसका तुम्हें मन नहीं होगा पर तुम्हें वो करना पड़ेगा, और अगर सक्सेसफुल बनना है तो उन्हीं चीजों में मेहनत करनी पड़ेगी। क्योंकि ये बात तो समझ गए कि चाहे किसी काम में मन लगे ना लगे, पैशन हो ना हो, मेहनत तो सब जगह करनी है, और मेहनत करने में हमेशा आलस आता है। अगर ऐसा है ना कि आपका पढ़ने में मन नहीं लग रहा, तो फर्स्ट ऑफ ऑल सब छोड़ो, Be proud of yourself and be happy and smile right now कि तुम्हारा पढ़ने में मन नहीं लग रहा। पता है क्यों? Because you are already one step closer to the real life. असल जिंदगी वो काम तुम्हें करने को नहीं देगी जिसमें तुम्हारा मन लग रहा है। और अगर आज तुम्हारा पढ़ने में मन नहीं लग रहा है फिर भी तुम मेहनत करके फोड़ते हो ना, तो तुम सक्सेसफुल बनोगे। वो इंसान इतना सक्सेसफुल नहीं बनेगा जिसका पढ़ने में मन लगता है और वो पढ़ रहा है। वो इंसान सक्सेसफुल बनेगा जिसका उस काम को करने में मन नहीं लग रहा था फिर भी उसने मेहनत की और वो गोल अचीव किया। तो ये चीज तो दिमाग से निकाल ही दो कि मन लगाना है लगाना है नहीं लगाना है। मन नहीं लगेगा, मन कभी भी नहीं लगने वाला है पढ़ने में। मुझे, मैं तो कभी नहीं बोलता हूं कि तुम अच्छे नंबर लेके आओ, मत लाओ भाई, फेल हो जाओ भले, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर तुम उस काम को करने में मेहनती हो जिसमें तुम्हारा मन ही नहीं लग रहा है, तो तुम सोचो आगे चल के जब तुम्हें ऐसे काम करने होंगे जिसमें तुम्हारा थोड़ा बहुत भी मन लग रहा होगा तो तुम लाइफ में फोड़ दोगे भाई। समझो मेरी बात को। तो अगर आज मन नहीं लग रहा है, अरे मत लगाओ, भाड़ में जाने दो, नहीं देखना कोई यूट्यूब वीडियो, नहीं लग, पढ़ाना, पढ़ने में मन लगाना ही नहीं हमको। हमको तो वो काम, हमको अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाके काम करना है। हमारा कंफर्ट जोन है कि हमारा जिसमें मन लगेगा हम वही काम करेंगे, पर हमारा मन नहीं लग रहा पढ़ने में, हम कंफर्ट जोन से बाहर जाके फिर भी पढ़ेंगे, हम तब भी मेहनत करेंगे। क्योंकि इंसान सक्सेसफुल सिर्फ तब होता है जब वो अपने कंफर्ट जोन के बाहर होता है। ये बहुत सिंपल सा फैक्ट। और ये चीज मैं ना हवा हवाई बातें नहीं कर रहा हूं तुम्हें मोटिवेट करने के लिए, मैंने अपनी आंखों से देखा उन लोगों को जो ऐसे नहीं होते जिनका पढ़ने में बहुत ज्यादा मन लगता है शुरू से। मैं सब लोगों को जनरलाइज नहीं कर रहा, पर मैंने मैक्सिमम बच्चे ऐसे देखे जो मेरे साथ में भी थे जिनका बहुत ज्यादा मन लगता था ना, वो कोई बहुत अच्छी जगह पे नहीं है आज। पर जिनका मन नहीं लगता था और उन्होंने फिर भी मेहनत की और अच्छे नंबर लाए ना, वो आज बहुत अच्छे कॉलेजेस में, बहुत अच्छे पैकेजेस है, बहुत सब कुछ अच्छा कर रहा लाइफ के अंदर, क्योंकि वो मेहनती थे और कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के लिए तैयार भी थे। कोई भी इंसान तुम्हारे अलावा, मैं भी या कोई भी दुनिया का कोई भी इंसान, including parents, including friends, including lovers, कोई भी इंसान इस दुनिया पे नहीं है जो तुम्हें उस बेड से उस डेस्क तक बिठा दे और वहां पर तुम्हें पढ़ना चालू करवा दे। ये सत्य समझ लो। जब हमारे घर वाले इतना नहीं कर पाए तो तुमको क्या लगता है कि यूट्यूब पर रैंडम आदमी जिसको तुमने कभी देखा नहीं, तुम्हें पता नहीं कहां रहता, तुम्हें पता नहीं क्या करता, उसका घर कैसा है, वो खुद कितना पढ़ा लिखा है, क्या तुम्हें लगता है कि वो तुम्हें आके मोटिवेट कर देगा? नहीं कर सकता, मैं भी नहीं कर सकता। इसलिए मैं ना ऐसा फालतू मोटिवेशनल करके ऐसा तुम्हारे सामने गुणगान नहीं गाता हूं, ऐसा बिल्कुल तुम्हारे सामने मसीहा बनने नहीं आता हूं। यूट्यूब के ऊपर लोग पता नहीं, मतलब मुझे पता है आ, किसी के कुछ बोलने से प्रॉब्लम नहीं है, मुझे गुस्सा सिर्फ तब आता है जब लोग छोटी छोटी चीजें करके उसको बिल्कुल रेवोल्यूशन बोल देते हैं। को मैंने देखा कि कुछ लोग नोट्स ला के दे देते और बोलते कि देखो मैंने कहा तुम्हारे लिए काम कर दिया, मैं सिर्फ बच्चों के लिए काम कर रहा हूं। कुछ लोग आते हैं थोड़े बहुत डीपीपी दे देते, थोड़े बहुत दस पंद्रह क्वेश्चन दे देते और बोले कि मैं तो मसीहा बन गया। अरे भाई क्यों यार, सिंपल काम। देखो मेरी बात सुनो, गॉड फॉरबिड आज मैं मान लो कल को मैं नहीं रहूं, तुम लोग मुझसे बहुत प्यार करते हो, कल को मैं नहीं रहूं तो भी क्या तुम पढ़ना बंद कर दोगे? नहीं। अगर कल को पूरा यूट्यूब भी बंद हो जाए तो भी क्या तुम्हारा काम रुकेगा? नहीं। तो कोई भी चीज पे तुम डिपेंडेंट तो हो नहीं, तो किसी को भी ऐसा मसीहा बनाना बंद कर दो कि ये जो है बस इसी के कारण मैं हूं, वरना नहीं होता। ठीक है, be very simple, be very clear. और एक और चीज, अगर तुम किसी चीज का वेट कर रहे हो ना कि कुछ एक चीज तुम्हारी लाइफ में आएगी, किसी एक दिन कोई परी आएगी, किसी एक दिन सपने में तुम्हारे साथ में भगवान आएंगे और वो तुमको बोलेंगे कि चलो बस पढ़ने बैठो, ऐसा कभी नहीं होगा। तो you are waiting for literally nothing. अगर इस वीडियो के बाद भी अगर तुम आधा घंटा भी बस सोच रहे हो ना कि क्या करूं क्या करूं क्या करूं, और तुम लग, तुमको लग रहा है कि कुछ ऐसा होने वाला है जिसके कारण तुम अपनी डेस्क पे जाके बैठ के पढ़ोगे, तो वो कभी नहीं होगा।
मैं तुम्हें बता दूं, you are waiting for nothing. और ये चीज सबके लिए एप्लीकेबल है, जो भी इंसान अपनी लाइफ में मेहनत करना चाहता है सबके लिए एप्लीकेबल है कि अगर तुम किसी भी चीज का वेट कर रहे हो कि थोड़ी देर रुकते हैं, पता नहीं इतनी देर बाद पढ़ेंगे, इतनी देर बाद पढ़ेंगे, या तब पढ़ेंगे, मन होगा तब पढ़ूंगा, नहीं होगा मन कभी, और कभी हो ही नहीं सकता मन, और कभी भी कुछ ऐसा नहीं होने वाला जिससे तुम्हारा पढ़ने का मन हो। तो ट्रस्ट मी ऑन this, ये चीज कभी नहीं होगी। You are waiting for nothing. पढ़ने में मन कभी नहीं लगेगा, कितने भी वीडियोस देख लो, कोई भी कितना भी बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर हो, दुनिया का सबसे बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर हो, तुम्हारा पढ़ने में मन नहीं लगा सकता, क्योंकि उस चीज में मन लगेगा ही नहीं। वो चीज मन लगाने के लिए बनी भी नहीं गई है, वो चीज तुम्हें मेहनत करना सिखाने के लिए बनी गई है, क्योंकि आगे जो लाइफ में आएगा ना वो मेहनत करना ही आएगा, और जिस चीज में मजा नहीं आएगा ना वो भी तुम्हें करना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हें घर चलाना है। तो अगर मेरी किसी बात का बुरा लगा हो ना तो I am really sorry, but मैंने आज एक बहुत ही बड़ी पोल खोली है, एक बहुत ही सच तुम्हें बता दिया है कि कितना भी कर लो ये नहीं होने वाला है। तो हमें क्या करना है, हमें मजा नहीं लाना है, हमें मन नहीं लगवाना है, हमें कोई ऐसा नहीं करना है कि बस मैं बिल्कुल डूब जाऊं किताबों के अंदर। नहीं, मत डूबो। क्यों डूबना है? नंबर लाना है ना, अच्छा स्कोर करना है ना, तो मेहनत करो, उसके लिए मन लगाने की जरूरत नहीं है। मन नहीं लगेगा और तब भी मेहनत करोगे ना तो भी नंबर आएंगे। एग्जाम के अंदर जो तुमने लिखा है ना वो तुम्हें नंबर दिलवाएगा। ये नहीं कि जब तुम पढ़ रहे थे तब तुम्हारे इमोशंस कैसे थे, तब खुश थे तो बुक पढ़ते हुए, या रो रहे थे बुक पढ़ते हुए, या गुस्सा थे बुक पढ़ते हुए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। विद that being said, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करना। ये जो एक रियल motivation होता है ना, motivation कभी भी ऐसा नहीं होता कि मैं तुम्हें तुम्हें आग लगा दो तुम्हारे अंदर। motivation मतलब ये होता है कि मैं तुम्हें सच बताऊं और तुम खुद सच को एनालाइज करो। अगर अच्छा लगा तो प्लीज शेयर करना। I request कि ऐसे वीडियोस भी शेयर किया करो, जैसे Instagram की रील्स शेयर नहीं करते हम वैसे, ठीक है। और अगर चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज मेक श्योर कि आप इस चैनल को SCRIBE कर लो, क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही बहुत अच्छे और सिर्फ इंफॉर्मेटिव और सिर्फ जेन्युइनली लाइफ में वैल्यू ऐड करने वाले वीडियोस आते हैं। ना तो यहाँ पर किसी की कोई मसीहा बनने की प्रैक्टिस चल रही होती है और ना ही हम यहाँ पर कोई आके उल्टा सीधा तुम्हें मोटिवेट करते हैं कि ये चिंगारी लो और आग लगा लो जाके। नहीं, जो रियल लाइफ है वो प्रैक्टिकल है और जो चीज़ें हो रही है लाइफ में वही बताई जाएंगी और मैं तुम्हें हमेशा वही बताऊंगा। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं पीछे बढ़िया म्यूजिक लगा रहा हूँ, कम म्यूजिक लगा रहा हूँ, ऐसा धमाका कर दिया, ये तुम्हारे रोंगटे खड़े हो गए नहीं खड़े हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या, क्या मतलब गूज बम्स का जब वो आधे घंटे बाद मन ही ना करे पढ़ने का। रियल बात तो वही होगी ना जो दिमाग में चुभेगी, और मैं तुम्हारे दिमाग में बात पहुंचाना चाहता हूँ। तो विद that being said, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you for watching this video. तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।